दोस्तों, कई बार आप जो है एक्सेल फाइल में काम करते हैं, डाटा बनाते हैं या फिर एंट्री करते हैं या फिर कोई भी एक्सेल फाइल को रीड करते हैं, तो आप देखते हैं इस प्रकार से हेडिंग रहता है और जब हम इसको स्क्रॉल करते हैं तो हमारा जो हेडिंग भी इस प्रकार से चला जाता है। फिर हम ढूंढते रहते हैं कि इस हेडिंग में कौन सा था, ठीक है, फिर हम बार बार स्क्रॉल करते हैं और फिर उसे ऊपर नीचे करते रहते हैं इस प्रकार से। तो यह हमारा जो हेडिंग है, आप चाहते हैं कि यह हेडिंग जो है स्थायी रूप से रुका रहे अर्थात फ्रीज हो जाए, तो यह कैसे होगा? तो ऐसा सेटिंग आपके एक्सेल में दिया रहता है। तो सिंपली क्या करेंगे दोस्तों, आप जो है यहाँ पर देखेंगे एक यहाँ पर है व्यू, ठीक है, यहाँ पर व्यू ऑप्शन दिया है। उससे पहले आप जिसको जहाँ से आप इसको फ्रीज करना चाहते हैं, इस ऑप्शन को कहते हैं फ्रीज। जैसे मान लो हम चाहते हैं कि यहाँ से ऊपर जो है फ्रीज हो जाए, ठीक है, ये जो दिख रहा है, यदि हम यहाँ पे एक में सेलेक्ट करेंगे तो एक से ऊपर जो है फ्रीज हो जाएगा, ठीक है। जैसे हम यहाँ पर सेलेक्ट कर लेते हैं, ये देखिए हमने एक रो को सेलेक्ट कर लिया, इसका मतलब क्या हुआ, इसका ऊपर जो है पूरा फ्रीज हो जाएगा, ठीक है, रुक रुक जाएगा और बाकी जो है स्क्रॉल कर सकते हैं, ठीक है। अब क्या करेंगे हम यहाँ पर जो व्यू वाला ऑप्शन है, हम व्यू में इस प्रकार से जाएंगे, ठीक है साथियों, यहाँ पर व्यू लिखा है, ठीक है। अब यहाँ पर देखेंगे एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा फ्रीज पैनल्स, यहाँ पर लिखा है देखो फ्रीज पैंस दिख रहा है, यहाँ पर फ्रीज पैंस में क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर लिखा देखिए फ्रीज पैंस में क्लिक करेंगे। अब देखना दोस्तों, हम इसे स्क्रॉल करेंगे तो देखिए ऊपर का जो हेडिंग है वो अपने आप स्थायी प्रकार से रुका हुआ है, अर्थात फ्रीज हो चुका है। अब हम किसी भी एक्सेल फाइल को आसानी से आप देख सकते हैं कि इसका हेडिंग क्या था, डिस्ट्रिक्ट जो भी है, सभी का जो कॉलम है इस प्रकार से हम देख पाएंगे। अब सेम उसी प्रकार से यदि आप चाहते हैं कि कॉलम को हम फ्रीज करें तो क्या करेंगे हम सबसे पहले जो रो को फ्रीज किए थे, ठीक है, इस रो को हम क्या करेंगे, अनफ्रीज करेंगे। फ्रीज पैनल से जाएंगे और यहाँ पर अनफ्रीज का ऑप्शन दिख रहा है, इसे हम क्लिक कर देंगे। अब यहाँ है हेडिंग के साथ इस प्रकार से स्क्रॉल हो जाएगा। अब हमको कॉलम को करना है तो जिस कॉलम से आपको फ्रीज करना है इसको हमको यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मान लो मैं यहाँ से फ्रीज करना चाहता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर व्यू में जाऊँगा और यहाँ पर फ्रीज पेन्स में क्लिक करूँगा और फ्रीज पेन्स। अब देखिए, अब मैं इसको स्क्रॉल करूँगा इस प्रकार, इस पार से, इस तरफ से, तो यहाँ से वो जो है फ्रीज हो चुका है, देखिए, ठीक है। तो इस प्रकार से आप जो आसानी से किसी भी रो और कॉलम को जो हेडिंग है उसको आप आसानी से फ्रीज कर सकते हैं। तो दोस्तों, यह वीडियो आपको यूजफुल लगी हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर करें और इस प्रकार की जानकारी सब्सक्राइब करना ना भूलें।